नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं SanskritiIAS यूट्यूब चैनल। साथियों, भारत विविधता का देश माना जाता है। विविधता भाषा के आधार पर है, क्षेत्र के आधार पर, खान पान के आधार पर, रीति रिवाज के आधार पर, धर्म और जाति के आधार पर। अब इन्हीं आधारों को मान करके ऐसा माना जाता है कि भारत एक समृद्धशाली देश है, लेकिन कई बार यही विविधता जो है समस्या का कारण भी बन जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि इन्हीं विविधताओं को आधार मानते हुए कई बार देखा गया है कि भारत में अलग राज्य या क्षेत्र की मांग होते रही है और यह आज की कोई नई घटना नहीं है, यह आज़ादी के समय से ही लगातार चला आ रहा है। इसी संदर्भ में आज फिर हम एक मुद्दे पर बात करने वाले हैं जिसमें एक नए राज्य की मांग की गई है। वैसे पिछले कुछ समय में अलग-अलग राज्यों को काट करके अलग-अलग क्षेत्र के हिसाब से नए राज्य बनाने की मांग चलते आ रही है। पिछले कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश को लेकर के यह मांग आई है कि उत्तर प्रदेश का जो पश्चिमी हिस्सा है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जो हिस्सा है, उसे अलग करके एक नया राज्य बना देना चाहिए। और संजीव बालियान जी हैं जो कि यहाँ मुजफ्फरनगर के एमपी हैं और यह जो है राज्य मंत्री भी हैं केंद्र सरकार में, तो इन्होंने इस बात की मांग की है। हालांकि बीजेपी के बहुत सारे लीडर ने इनके बातों से असहमति भी जताई है। असहमति क्यों जताई है उस पर हम बात करेंगे। यदि उत्तर प्रदेश का पूरा मैप देखें तो यह जो पश्चिमी हिस्सा हो जाएगा इसमें तकरीबन 22 डिस्ट्रिक्ट माना जाता है। अभी पूरी तरह से क्लियर नहीं है क्योंकि कई जगह आंकड़ा आपको 18 डिस्ट्रिक्ट का मिलेगा, कई जगह 22 डिस्ट्रिक्ट का मिलेगा, लेकिन मोटा मोटी यह जो एरिया पड़ जाता है आप इसे समझ लीजिए, जिसमें मथुरा का हिस्सा हो गया, गौतम बुद्ध नगर हो गया, मेरठ का हिस्सा हो गया, यहाँ पर आप देखेंगे पीलीभीत, बरेली, रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर या मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, यह पूरा जो हिस्सा पड़ जाता है इसे कहा जाता है पश्चिमी यूपी का हिस्सा। तो यहाँ पर इन चीजों को लेकर के हम डिटेल से बात करने वाले हैं। फिर इससे हम आगे बढ़ करके यह भी समझेंगे कि नए राज्यों की मांग क्यों की जाती है, नए राज्य अगर बनते हैं तो उसका लाभ क्या होता है, नए राज्य यदि बनते हैं तो उसका नुकसान क्या होता है। और हम इस बात की खोज करेंगे, पड़ताल करेंगे कि भारतीय संविधान में नए राज्य बनने की प्रक्रिया क्या बताई गई है। ठीक है, इन सभी चीजों पर हम विस्तार से बात करने वाले हैं। आपके लिए यह एक जरूरी मुद्दा हो जाएगा, तो यहाँ बने रहिए। उससे पहले एक सूचना आपके लिए है और सूचना यह है कि Sanskriti IAS बीपीएससी के फाउंडेशन बैच की घोषणा कर दी गई है और यह बैच जो है 15 अक्टूबर 2023 से प्रारंभ हो रहा है, ऑनलाइन मोड में होगा। इसकी फी केवल पच्चीस हजार रुपये रखी गई है, जिसे आप इंस्टॉलमेंट में भी पे कर सकते हैं। कोर्स में शामिल विशेषताओं की बात करें तो इसमें 500 से अधिक घंटों की कक्षाएं होगी। वैधता कब होगा? तो जब आप नामांकन ले लेंगे तो एक साल तक असीमित बार इस कोर्स को आप देख सकते हैं। प्रतिदिन दो कक्षा होगा, नियमित क्लास टेस्ट भी होगा और जिस भी विषय सेगमेंट की पढ़ाई करा दी जाएगी उसका प्रिंटेड नोट्स आपको दे दिया जाएगा ताकि वह आप रिवीजन वगैरह उसका आसानी से कर सकें। यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, Sanskriti IAS का वेबसाइट है, विजिट करके इस संबंध में विशेष जानकारी लेकर के अपना नामांकन सुनिश्चित करवा सकते हैं। अब हम लौटते हैं चर्चा की तरफ। यदि आज का आप इंडियन एक्सप्रेस पढ़ेंगे तो यह जो है इंडियन एक्सप्रेस ने कवर किया है। इंडियन एक्सप्रेस ने इन्हीं के बयान को यहाँ पर प्रमुखता से शामिल किया है, जो कि संजीव बालियान है। तो इनके बारे में कहा गया है कि इनका कहना है कि ये जो वेस्ट यूपी का हिस्सा है उसे अलग राज्य बनाने का इन्होंने मांग किया है और बीजेपी के लिए किस तरह से यह फायदे या घाटे का सौदा होगा यह भी देखने की बात होगी। यहाँ पर उत्तर प्रदेश राज्य की स्थिति आप देख रहे हैं और उत्तर प्रदेश राज्य से एक अलग हिस्सा, यह जो पूरा हिस्सा आ जाता है पश्चिमी यूपी का, और कहें तो कहीं ना कहीं अगर सही से तो यह पूरा हिस्सा इसके अंदर आएगा। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं आगरा भी इसमें शामिल है, जो कि यहाँ पर आगरा मथुरा का एरिया पर जाएगा। हाथरस हो गया, अलीगढ़, बुलंदशहर, गौतम बुद्ध नगर हो गया, अमरोहा, बिजनौर, मुजफ्फरनगर, शामली और सहारनपुर तक। तो इसको एक अलग राज्य बनाने की बात की जा रही है। लेकिन यहाँ पर जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि जब संजीव बालियान जी ने यह बात कही, एक जाट पंचायत चल रहा था अंतर्राष्ट्रीय स्तर का, उसमें इन्होंने ये बयान दिया। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी के ही बहुत सारे लीडर वहां आए आगे बढ़ के प्रेस में और उन्होंने कहा कि देखिए पार्टी का इससे कोई लेना देना नहीं है, ये उनका व्यक्तिगत हित हो सकता है। ठीक है, यहाँ पर यह बातें की गई है। संजीव बालियान कौन है? केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी राज्य मंत्री हैं। इन्होंने कहा कि अगर ये जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश एक नया राज्य बनता है तो इसकी राजधानी मेरठ होनी चाहिए। आठ करोड़ से अधिक आबादी इस क्षेत्र की बताई जाती है और इनका कहना है कि यदि यह क्षेत्र एक नए राज्य के रूप में बनता है तो यह बहुत ही समृद्धशाली होगा और भारत के श्रेष्ठ राज्यों में से एक हो जाएगा। ठीक है, अब यहां पर हम टटोलते हैं कि आखिर इसका वजह क्या है। सबसे पहले देखिए, कभी भी नए राज्य वगैरह बनने की बात की जाती है तो उसके पीछे राजनीति कहीं ना कहीं छुपा होता है। तो राजनीतिक कारणों पर यदि हम चलेंगे तो हमें देखना पड़ेगा असेंबली के पोल्स को, यानी कि विधानसभा का जो चुनाव हुआ है उसकी बात हम करेंगे। और जब विधानसभा के चुनाव की बात करेंगे तो हम सापेक्षता में इसका अध्ययन करेंगे। सापेक्षता कहने का तात्पर्य यह है कि जब यहाँ पर योगी आदित्यनाथ पहली दफा मुख्यमंत्री बनते हैं, यानी कि 2017 के असेंबली पोल्स को देखेंगे, उसके बाद 2022 के असेंबली पोल्स को देखेंगे और ये समझेंगे कि बीजेपी की क्या स्थिति रही है, जो कि बीजेपी के ही लीडर ने यह बात कहा है। और जिस क्षेत्र से संजीव बालियान आते हैं, मुजफ्फरनगर, जो वहां के वो सांसद उस क्षेत्र से चुन के आते हैं, इसीलिए इस क्षेत्र पे हमारा थोड़ा सा व्याख्या करना आवश्यक हो जाता है। अब यहां पर देखिए 2017 के असेंबली पोल्स को अगर आप देखेंगे वेस्ट यूपी के संदर्भ में, तो यहां पर देखिए बीजेपी को 74 सीट्स आया था, कांग्रेस को 2, बीएसपी को 3, एसपी समाजवादी पार्टी को यहां पर 15 सीट और आरएलडी को एक सीट आया था। यहां पर यह जानना होगा आपको कि यहां पर जो था एसपी यानी कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस, इसने प्री पोल्स अलायंस कर लिया था, इनका गठबंधन था उस समय 2017 की मैं बात कर रहा हूं। यदि 2022 असेंबली की बात करें तो यहां पर बीजेपी को 74 सीट था, लेकिन ये घट करके 2022 में तिरसठ सीट पर आ गया। ठीक है, इसके बाद यहाँ कांग्रेस जो है वह जीरो तक सिमटता नजर आया, जो कि उसे पहले दो सीट था। और एसपी का यहाँ पर सीट बढ़ा, जो समाजवादी पार्टी है उसका सीट जो है यह बढ़ करके आप यहाँ पर देखिए पंद्रह सीट था और पंद्रह से होकर के चौबीस पहुंच गया है। और आरएलडी को अचानक से बहुत फायदा मिला है, क्योंकि आरएलडी इस क्षेत्र की पार्टी है, जो पश्चिमी यूपी का हिस्सा पड़ता है वहां की पार्टी आरएलडी मानी जाती है, उस क्षेत्र में उसका दबदबा माना जाता है। तो आरएलडी को वहां पर एक ही सीट था 2017 में, लेकिन यहां पर 2022 के असेंबली पोल्स होते हैं उसमें आरएलडी को आठ सीट आता है। इसका कारण यह है कि यहां पर प्री पोल अलायंस होता है किसका, एसपी का और आरएलडी का, तो इसके वजह से फायदा मिलता है। ठीक है, आरएलडी को भी फायदा मिलता है और समाजवादी पार्टी को भी फायदा मिलता है, और पूरा का पूरा नुकसान किसको होता है, बीजेपी को। यानी कि इस क्षेत्र में आप देखेंगे पिछले पांच साल में, 2017 से 22 की बात कर रहा हूं, इस पांच साल में देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी का कद यहां पर कम होता हुआ नजर आएगा। और इस क्षेत्र का, जैसे मैंने कहा कि मुजफ्फरनगर के सांसद हैं संजीव बालियान, तो कहीं न कहीं उनका कद यहां पर कमजोर होता हुआ नजर आ रहा है। तो यही कहना है बीजेपी के बाकी लीडर जो उस क्षेत्र के हैं उनका, कि वह अपने बचाव में इस तरह का बयान दे रहे हैं। तो हमारे लिए एक तरह से यह आंकड़ा जानना जरूरी हो गया, क्योंकि तथ्यों पर जब आप बात करेंगे तो उसकी सटीकता, प्रामाणिकता जो है वह बढ़ जाती है। अब हम इससे आगे बढ़ते हैं और उत्तर प्रदेश के विभाजन की बात कब कब की गई इसको लेकर के चलते हैं। उत्तर प्रदेश के अलावा जो है किन किन राज्यों के विभाजन की मांग की जा रही है वह भी हम देखेंगे। सबसे पहले उत्तर प्रदेश को देख लेते हैं। देखिए 2011 के नवंबर महीने में इसकी बात की गई। उस वक्त सुश्री मायावती जी जो है मुख्यमंत्री हुआ करती थी उत्तर प्रदेश की। उन्होंने क्या एक कॉन्सेप्ट दिया और उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश को चार भागों में बांट देना चाहिए, चार क्षेत्र के आधार पर उन्होंने कहा था। जो एक क्षेत्र था इसका उन्होंने कहा कि यह जो एरिया पड़ता है वह पूर्वांचल का एरिया होना चाहिए, जिसमें भोजपुरी बेल्ट के जो क्षेत्र आ जाते हैं, जो डिस्ट्रिक्ट आता है, जैसे कि आपका गोरखपुर हो गया, वाराणसी वाला हो गया, देवरिया हो गया, ये सब क्षेत्र जो है वह पूर्वांचल का हिस्सा हो जाए। इसके बाद उन्होंने कहा कि ये जो मध्य का क्षेत्र है वह अवध वाला, जो लखनऊ वगैरह का क्षेत्र पड़ता है, यह अवध का क्षेत्र एक दूसरा राज्य हो जाए, और जो बुंदेलखंड वाला हिस्सा है वह एक अलग राज्य के रूप में यहाँ पर बुंदेलखंड राज्य अलग से बन जाए, और यहाँ पर एक अलग राज्य बने पश्चिम में जिसका नाम हो पश्चिमी प्रदेश। ठीक है, यह चार राज्य का यहाँ पर कॉन्सेप्ट दिया गया था। ना सिर्फ कॉन्सेप्ट दिया गया था बल्कि विधानसभा से ध्वनि मत से इसे पारित करवा करके केंद्र सरकार के पास भी भेजा गया था। हालांकि केंद्र सरकार ने इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया था। केंद्र सरकार ने कई जो है प्रश्न पूछे राज्य सरकार से, उस समय के जो तत्कालीन राज्य सरकार थे उनसे कई प्रश्न पूछे, कई मसलों पर जानकारी चाहिए कि आप जो ये चार क्षेत्र कह रहे हैं बंटवारा करने की बात, तो आप मुझे बताइए कि उसकी राजधानी कहां कहां होगी, स्पष्ट सीमा कैसे तय करेंगे आपका कि किस राज्य की सीमा कहां तक होनी चाहिए। उसके बाद देखिए, राज्य पे कर्ज होता है और उत्तर प्रदेश वैसे भी एक गरीब राज्य माना जाता है, तो उस पर कर्ज का बोझ काफी है। तो यदि ये राज्य का बंटवारा होता है चार अलग भाग में, तो कर्ज का बंटवारा कैसे होगा, क्या आपने इसके लिए कोई प्रावधान किया है? इन सब चीजों को, प्रश्नों को पूछा गया राज्य सरकार से। राज्य सरकार से कोई स्पष्टीकरण नहीं आता है, कोई विशेष संतुष्टदायक जवाब नहीं आता है। केंद्र सरकार ने इस प्रस्ताव को खारिज कर दिया था। ये बात जो है उस वक्त वहीं दब गई, लेकिन बातें जरूर ये कॉन्सेप्ट का दब गया। समय के साथ इसकी मांग जो है लगातार बढ़ती चली गई। एक मांग यह भी है कि चूंकि आबादी जो है उत्तर प्रदेश का वह 25 करोड़ से अधिक हो चुका है, जनसंख्या के हिसाब से बात कर रहा हूं। दूसरी बात है कि प्रशासनिक दृष्टिकोण से भी यह संभव नहीं हो जाता है, चूंकि उत्तर प्रदेश का विस्तार देखेंगे, क्षेत्रफल देखेंगे तो काफी बड़ा अपने आप में है। इसीलिए कहा जाता रहा है कि यहां पर आप जो है एक नया राज्य बना दीजिए ताकि इसके प्रशासनिक कामों में दिक्कत ना हो पाए। चलिए अब इससे आगे बढ़ते हैं, अन्य राज्यों के निर्माण की बात कर लेते हैं कि इससे पहले पिछले 20-22 सालों में किन-किन राज्यों का निर्माण हुआ है उस पर हम समझ लेते हैं। देखिए यहां पर 2000 ईस्वी पर आपको नजर डालना चाहिए। 2000 में तीन नए राज्यों का निर्माण हुआ, ठीक है। और यहां पर बातें यह की गई कि छोटे राज्य यदि बनते हैं तो प्रशासनिक दृष्टिकोण से, राजनीतिक दृष्टिकोण से, आर्थिक दृष्टिकोण से वह राज्य समृद्ध हो जाएगा, ऐसी परिकल्पना की गई। और इसके तहत 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश राज्य से छत्तीसगढ़ राज्य को अलग कर दिया गया। छत्तीसगढ़ पहले मध्य प्रदेश का ही हिस्सा हुआ करता था, लेकिन 1 नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ क्या होता है, कट करके एक नया जो है राज्य बना दिया जाता है, यानी कि मध्य प्रदेश के 16 डिस्ट्रिक्ट को निकाल करके छत्तीसगढ़ राज्य बन गया। इसके बाद 2000 ईस्वी में ही 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश के 13 पहाड़ी जिलों को अलग करके उत्तराखंड राज्य बना दिया जाता है। उस वक्त उत्तराखंड का नाम उत्तरांचल हुआ करता था, लेकिन बाद में फिर इसका नाम उत्तराखंड कर दिया गया, ठीक है। तो पहाड़ी जो राज्य थे, अब सोचिए उस वक्त उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड एक ही राज्य हुआ करता था, उत्तर प्रदेश। तो ऐसा डिमांड किया गया था कि जो पहाड़ी राज्य हैं उनके विकास के लिए अलग तरह से नीति निर्माण बनना चाहिए। इसीलिए आप क्या कीजिए कि जो पहाड़ी डिस्ट्रिक्ट हैं उसको आप अलग काट करके अलग कर दीजिए। और यही किया गया फिर बाद में उत्तर प्रदेश के यह जो तेरह डिस्ट्रिक्ट है इसको करके अलग एक उत्तराखंड राज्य ही बना दिया गया। उसी समय 2000 ईस्वी में ही 15 नवंबर को बिहार का भी बंटवारा होता है और बिहार से 18 जिलों को काट करके एक नया स्टेट बना दिया जाता है जिसका नाम झारखंड रखा जाता है। इसकी भी यही परिकल्पना की गई कि झारखंड जो है एक आदिवासी बहुल राज्य होगा और वहां पर फिर उसके विकास के लिए चूंकि जल जंगल जमीन की बात की जाती रही वहां पर, तो उसके विकास की प्रक्रिया कुछ और हो जाएगी, नीति निर्माण कुछ और तरीके से करना पड़ेगा, इसीलिए यहां पर झारखंड का निर्माण कर दिया जाता है। उसके बाद तकरीबन 14 साल बाद फिर से चर्चा चलता है और मामला फंसता है आंध्र प्रदेश को लेकर के, और यहां से एक नए राज्य की परिकल्पना की जाती है जिसका नाम तेलंगाना रखा जाता है 2 जून 2014 को। भारी राजनीतिक विरोध होता है। यदि आप 2014 के इतिहास को आप पढ़ेंगे, राज्य के बंटवारा के समय की इन चीजों को आपको न्यूज़पेपर वगैरह में मिल जाएगा, यूट्यूब पे मिल जाएगा, तो आप देखेंगे बहुत ज्यादा राजनीतिक विरोध किया जा रहा था इन सब चीजों का। लेकिन उस वक्त जो है 2 जून 2014 को तेलंगाना के रूप में एक नया राज्य भारत के समक्ष आ जाता है। इसके बाद हाल ही में आप इस चीज को समझिए कि 26 जनवरी 2020 को दो अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश होते हैं। कहने का मतलब एक केंद्र शासित प्रदेश है दादर एवं नगर हवेली और दूसरा है दमन और दीव। इसको क्या किया केंद्र सरकार ने, दोनों को मिला दिया। ये दोनों अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते थे, इन दोनों ही राज्यों को एक साथ मिला करके इसका नाम कर दिया गया दादर एवं नगर हवेली तथा दमन एवं दीव। अब ये एक ही केंद्र शासित प्रदेश हुआ करते हैं। इसके अलावा क्या आपको कुछ और याद आ रहा है? बिल्कुल आपको याद आना चाहिए, और वह याद क्या है तो अगस्त 2019, ठीक है, अगस्त 2019 में यहां पर 370 खत्म कर दिया गया। कहां पर? जम्मू और कश्मीर में। और जम्मू और कश्मीर में 370 खत्म किया गया, उसके साथ ही जम्मू और कश्मीर को दो अलग राज्यों में बांट दिया गया, दो अलग-अलग यूटी बन गया। एक लद्दाख वाला क्षेत्र, क्योंकि लद्दाख वाले क्षेत्र में लंबे समय से यह डिमांड किया जा रहा था कि उसे एक अलग राज्य बनाया जाए, ठीक है, इसीलिए लद्दाख को अब एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया और जम्मू कश्मीर को भी फिलहाल केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है, यूटी है। लेकिन केंद्र सरकार जो है, गृह मंत्री खुद लोकसभा में कई बार यह कह चुके हैं कि उपयुक्त समय देखते हुए जो जम्मू कश्मीर राज्य है उसे पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया जाएगा। हालांकि यहाँ पर नेचर में अलग रखा गया है, जो लद्दाख वाला क्षेत्र है वहां पर विधानसभा चुनाव नहीं होगा और जम्मू कश्मीर वाला क्षेत्र पे विधानसभा चुनाव होगा, ऐसी बातें की गई है। हालांकि तब से ऐसी स्थिति केंद्र सरकार नहीं पाई है कि चुनाव करा लिया जाए, ठीक है। तो ये माजरा यहां पर इतना बनता हुआ नजर आ रहा है पिछले 22-23 साल के इतिहास को हम देख लें तो, ठीक है। अब यहां पर और तरह की मांगे और अलग-अलग राज्यों की मांगे की जाती रही है। अब नए राज्यों के निर्माण की प्रक्रिया को हम जरा देख लेते हैं। भारतीय संविधान में कहां इसकी चर्चा की गई है, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 3 पर जब आप पहुंचेंगे तब वहां पर नए राज्य की बातें की गई है। वहां पर अनुच्छेद 3 के अनुसार संसद को कुछ शक्ति दिया गया है। ध्यान रखना है किसको शक्ति दिया गया है, संसद को।
कहीं से भी यह आपके मन मस्तिष्क में नहीं आना चाहिए कि यहाँ से अनुच्छेद तीन ने राष्ट्रपति को किसी प्रकार का विशेष शक्ति दिया है या प्रधानमंत्री को किसी विशेष प्रकार का शक्ति दिया है। ये संसद को शक्ति दिया गया है और संसद की शक्ति की बात जब की जाती है तो संसद में तीन अंग शामिल होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो ये तीनों ही अंग इसके मिलकर के संसद का निर्माण होता है। आपको ये क्लियर होना चाहिए। UPSC इस पर एक प्रीलिम्स में एक बार प्रश्न पूछ चुकी है। राज्य बनाने का अधिकार भी दिया गया है किसको? संसद को। उसके बाद नया केंद्र शासित प्रदेश बनाने का अधिकार दिया गया है संसद को। उसी अधिकार का प्रयोग करते हुए संसद ने लद्दाख को नया यूटी बना दिया, जम्मू कश्मीर को भी बनाया। उसी का प्रयोग करते हुए 2014 में अनुच्छेद तीन का प्रयोग करते हुए संसद ने क्या किया, तेलंगाना को एक अलग राज्य बनाया था। राज्य का क्षेत्र बढ़ाने या घटाने का भी अधिकार है। यदि संसद को लगता है कि किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ा दिया जाए, कुछ और डिस्ट्रिक्ट उसमें शामिल कर दिया जाए या कुछ डिस्ट्रिक्ट घटा दिए जाए, तो यह भी संसद के पास अधिकार है। राज्य के सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार भी जो है वह संसद के पास है। इसके अलावा किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने की बात अगर होती है तो उसका भी अधिकार संसद को दिया गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत यह अधिकार मिलता है। नए राज्यों का गठन करने वाला विधेयक क्या होगा? सबसे पहले राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद संसद में पेश कर दिया जाएगा। यहां प्रक्रिया समझ लीजिए। पहले क्या होगा, राष्ट्रपति की मंजूरी होगी, जो भी विधेयक होगा उसको राष्ट्रपति मंजूरी देंगे, उसके बाद वह संसद में पेश कर दिया जाएगा। यहां पर क्या है, राष्ट्रपति जो भी यह विधेयक होगा इस विधेयक को संबंधित राज्य के राज्य विधानसभा में भी भेज देंगे। मान लेते हैं जैसे यहाँ पर जैसे यूपी का ही ले लेते हैं, और यूपी में कहा गया कि भाई आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश जो है इसको एक अलग राज्य बना दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर यदि विधेयक यह आता है तो इस विधेयक को राष्ट्रपति यूपी के विधानसभा में भेज देंगे, यानी कि इससे संबंधित राज्य कौन है, उत्तर प्रदेश है, तो उत्तर प्रदेश के विधानसभा में इसे भेज दिया गया। अब यहाँ पर एक बात समझने की है कि उत्तर प्रदेश विधानसभा जो भी फैसला लेती है इसको मानने के लिए संसद बाध्यकारी नहीं है, ठीक है। मान लीजिए अगर यूपी संसद ने ये विधेयक दे दिया कि भैया हम राज्य का बंटवारा कर रहे हैं और पश्चिम उत्तर प्रदेश एक नया राज्य बना रहे हैं, यदि उत्तर प्रदेश विधानसभा सहमत है तो बहुत अच्छी बात है। यदि उत्तर प्रदेश विधानसभा सहमत नहीं है और वो कहती है कि नहीं आप ऐसा मत कीजिए, तो संसद जो है यह इसके लिए पूरी तरह से बाध्यकारी नहीं है। संसद का अपना मन है, हमने आपसे पूछा, आपके सलाह जो है उसके लिए थैंक यू, लेकिन हमारी जो मर्जी होगी हम वह करेंगे। यानी कि यहाँ पर संसद को पूर्ण अधिकार दिया गया है संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, संसद राज्य विधानमंडल की राय को मानने के लिए बाध्य नहीं है। यह चीज मैं इतना इसीलिए क्लियर समझा रहा हूं क्योंकि ये बातें जो हैं बहुत क्लिष्ट हो जाता है, कॉम्प्लेक्स होता है, यहाँ कंफ्यूजन बहुत अधिक होता है और यही UPSC की नजर होती है प्रीलिम्स में, तो आप यहाँ गलती कर बैठेंगे, ठीक है। अब यदि विधेयक संसद से पास होना है यहां भी इस बात को समझ लीजिए कि यह विधेयक जो है नए राज्य बनाने का संसद से पास होना है, तो इसके लिए प्रक्रिया क्या है? इसके लिए प्रक्रिया होगा कि दोनों सदनों से इसे पास करना पड़ेगा। दोनों सदन कहने का तात्पर्य यहां पर लोकसभा और राज्यसभा से संबंधित है। अब चलिए दोनों सदन से पास हो गया, लेकिन अब आपके दिमाग में आएगा, आप सोचेंगे, ये परिकल्पना आपसे करवा लेंगे UPSC कि क्या इसके लिए विशेष बहुमत की जरूरत है। ध्यान देना है। और आप सोच लेंगे कि हाँ नया राज्य बनेगा, इतना सारा जटिल प्रक्रिया है, निश्चित तौर पर विशेष बहुमत की आवश्यकता होगी। ध्यान रखना है ये साधारण बहुमत से ही पारित होगा दोनों ही सदनों में। साधारण बहुमत कहने का तात्पर्य है कि जितने लोग उपस्थित हैं आधे से एक अधिक की बात की गई है, ठीक है। तो साधारण बहुमत से ही पारित हो जाएगा। उसके बाद जैसे किसी भी विधेयक को राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए भेज देते हैं, ठीक वैसा ही आम विधेयक की तरह इसके साथ कोई विशेषीकृत बातें नहीं की गई है, राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए भेज दिया जाएगा, राष्ट्रपति स्वीकृत कर देते हैं, उसके बाद नए राज्य का धूमधाम से गठन हो जाएगा। तो ये नए राज्य के गठन की प्रक्रिया भी आपने जान ली है। अब यह समझ लेते हैं कि यदि नए राज्य का निर्माण होता है तो इससे लाभ क्या-क्या होंगे। सबसे पहले हमारे लिए समझना यह जरूरी है। देखिए, सबसे पहले बातें की गई कि कोई बड़ा राज्य है, यह समझ लेते हैं कि डिमांड क्यों, कोई बड़ा राज्य है वहां पॉपुलेशन, अगेन उत्तर प्रदेश का उदाहरण ले लेते हैं, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश की बातें करें तो उत्तर प्रदेश के बारे में कहा जा रहा है कि 25 करोड़ से अधिक यहाँ का पॉपुलेशन हो सकता है। और पश्चिमी उत्तर की प्रदेश की बात करें तो कहा गया है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश का आठ करोड़ से अधिक पॉपुलेशन है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश का अपने आप में एक बड़ा राज्य है। इसका विस्तार देख लीजिए, आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश घूमने जाइए, जो कि मुजफ्फरनगर का एरिया है या फिर आपका मेरठ का एरिया है, सहारनपुर का क्षेत्र है, आप यहाँ घूमने जाइए। और आप पूर्वी उत्तर प्रदेश में घूमने चल, चले जाइए, गोरखपुर का, देवरिया का आप क्षेत्र चले जाइए, बलिया का क्षेत्र जाइए, आपको जमीन आसमान का फर्क नजर आएगा। भाषा के आधार पर भी, रहन सहन के आधार पे, खान पान, सभ्यता संस्कृति के आधार पे आपको नजर आने लग जाएगा। इसके अलावा जो सबसे अहम चीज जानने की जरूरत है वह है कि आर्थिक स्थिति में आपको लोगों की आर्थिक स्थिति में बदलाव दिखेगा। जहां एक तरफ पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोग आपको अधिक समृद्ध दिखेंगे, वहीं तुलनात्मक दृष्टिकोण से पूर्वी उत्तर प्रदेश के लोगों की आर्थिक स्थिति बहुत बेहतर नहीं दिखेगी, वहां पलायन की समस्या आपको नजर आएगी। और पूर्वी उत्तर प्रदेश से लोग पलायन करके पश्चिमी उत्तर प्रदेश आ जाया करते हैं। जैसे कि गौतम बुद्ध नगर आप देखेंगे, ये जो डिस्ट्रिक्ट पड़ता है जिसमें नोएडा, ग्रेटर नोएडा, ये जो एनसीआर दिल्ली वाला क्षेत्र है, यहाँ भी आते हैं लोग। तो कहने का तात्पर्य है कि एक ही राज्य में विषमता देखी जा रही है। तो अब विषमता क्यों आई, प्रश्न तो यह बनता है ना। विषमता यही आई होगी कि जब भी संसाधनों का बंटवारा हुआ तो संसाधनों का न्यायपूर्वक बंटवारा नहीं हुआ विभिन्न क्षेत्रों में।
क्योंकि देखिए वहां जितना भी टैक्स आया सभी क्षेत्र से टैक्स आकर के पहुंचता है, लेकिन उसका खर्च जो है राज्य के सभी क्षेत्रों पर बराबर नहीं हो पाया। यानी कि जो न्याय होना चाहिए वह जो है उसमें विषमता रही, है ना, असमानता रहा। और यही आर्थिक संसाधनों के बेहतर प्रबंध के लिए बार-बार छोटे राज्यों की मांग की जाती रही है। इसी बात को कॉन्सेप्ट बना करके पहले मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हो चुका है, बिहार से झारखंड अलग हो चुका है और उत्तराखंड जो है उत्तर प्रदेश से अलग हो चुका है। और ये तीनों 2000 ईस्वी में हुआ था, जिसकी चर्चा हमने पहले की भी है। निवेश के अधिक अवसर आएंगे। इनका कहना है कि देखिए जब छोटा राज्य बनेगा तो निश्चित तौर पर लक्षित रूप से उन क्षेत्रों पर निवेश आएगा। अभी क्या है, मान लीजिए उत्तर प्रदेश के लिए मोटा मोटी निवेश आता है, अब उत्तर प्रदेश का जो भी समृद्ध क्षेत्र होगा सभी निवेश उधर चाहे सरकार कर सकती है। जैसे कि अभी एक बड़ा इन्वेस्टमेंट उत्तर प्रदेश की बात करें तो वह नोएडा वाले रीजन में आता है, गौतम बुद्ध नगर के डिस्ट्रिक्ट में आता है या मेरठ वाले रीजन में चला जाता है। सरकार हाल फिलहाल में बुंदेलखंड पे थोड़ा सा जोर देना चाह रही है। सरकार ऐसा कॉन्सेप्ट ला रही है कि नोएडा के तर्ज पर बुंदेलखंड को भी विकसित करेगी। वहीं आप देखेंगे तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में ठीक ठाक निवेश नहीं जा पाता है। तो यही कहा गया है कि फिर अगर छोटा राज्य बनेगा तो निवेश जो है लक्षित रूप से वहां पहुंच पाएगा और आर्थिक विकास में जो तेजी आएगी। यहां एक शब्द पे आप ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा आर्थिक विकास, मैंने आर्थिक समृद्धि नहीं कहा है। आर्थिक विकास की जब बातें करें तो इसमें समृद्धि जो है वह शामिल हो जाएगा। अनिवार्य रूप से आर्थिक विकास में आर्थिक समृद्धि शामिल होता है। आर्थिक समृद्धि कहने का तात्पर्य होगा, आपने इकोनॉमी में पढ़ा होगा या पढ़ेंगे, आर्थिक समृद्धि का कहने का तात्पर्य अर्थव्यवस्था से जुड़ी हुई चीजों पे होता है। जीडीपी बढ़ गया आपका, है ना, आपका नेशनल इनकम बढ़ रहा है, इन सब चीजों में जब बढ़ोतरी होगी तो वह कहा जाएगा कि आर्थिक समृद्धि कोई राष्ट्र का हुआ है, किसी राष्ट्र का। लेकिन आर्थिक विकास की जब बात की जाएगी तो यानी कि जो अर्थव्यवस्था से संबंधित पैमाने हैं उसमें वृद्धि तो देखा ही जाएगा, इसके अलावा जीवन गुणवत्तापूर्ण कैसे हो सकता है उसकी बातें भी की जाएगी, यानी कि हैप्पीनेस इंडेक्स की बातें की जाएगी, एचडीआई की बातें की जाएगी, ठीक है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो होता है उसकी बातें की जाएगी। देखा जाएगा शिक्षा का स्तर क्या है, मकान है कि नहीं, पक्के मकान है कि नहीं, आ, बाइक है कि नहीं उसके पास, उसके बाद स्वास्थ्य की क्या स्थिति है, इन सभी चीज़ों को जब देखा जाएगा उसके बाद जीडीपी को शामिल करते आर्थिक विकास की बात की जाएगी। इसलिए छोटे राज्य की निर्माण की जब बात की जाती है तब आर्थिक समृद्धि की बात तो की ही जाती है, इसके अलावा उससे बड़े स्तर पर बात की जाती है कि आर्थिक विकास वहां के लोगों का होगा। तो आप यहां आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास को भी समझ चुके हैं। छोटे राज्यों के प्रशासन में आसानी होती है और यह एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है कि निश्चित तौर पर जो आप समझ सकते हैं कि इतना बड़ा जो राज्य है उत्तर प्रदेश, उसके प्रशासन की सारी काम जो होता है वह लखनऊ से हुआ, ठीक है। अब वहां से चार अलग-अलग क्षेत्रों में नीति निर्माण पहुंचता है। यदि छोटा-छोटा राज्य हो जाए तो वहां पर प्रशासनिक काम आसानी से किया जा सकता है, निगरानी सही से रखा जा सकता है, फीडबैक लिया जा सकता है आसानी से, क्रियान्वयन किसी योजना का बेहतर ढंग से किया जा सकता है, नीति निर्माण बेहतर ढंग से किया जा सकता है, ठीक है। और इन सबों चीजों के वजह से आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास आ सकता है। तो यह तो लाभ की बातें हो गई। क्या इसके कुछ नुकसान हो सकते हैं? बिल्कुल नुकसान हो सकते हैं। क्या नुकसान हो सकते हैं? तो नए छोटे राज्य के निर्माण से उस राज्य में बहुसंख्यक समुदाय या जाति जो भी है उसका आधिपत्य हो जाएगा। अब इसी घटना की मैं बात करता हूं। जब ये संजीव बालियान जी ने कहा कि यूपी से आप इसे निकाल करके पश्चिमी उत्तर प्रदेश बना दीजिए, तब यहीं पर यहीं के पहले एक विधायक हुआ करते थे संगीत सोम साहब, उन्होंने इनके बयान को काटा और उन्होंने कहा कि यह जो है क्षेत्र पश्चिमी यूपी या फिर क्या बनेगा, मिनी पाकिस्तान बन जाएगा। मिनी पाकिस्तान को जोड़ते हुए उन्होंने धर्म से जोड़ा और धर्म से जोड़ते हुए उन्होंने कहा कि इस क्षेत्र में एक समुदाय विशेष जो है वह बहुसंख्यक आबादी में है, तो एक समुदाय विशेषज्ञ जो अल्पसंख्यक आबादी में है उसका पलायन उस क्षेत्र से संभव हो सकता है, ऐसा हो सकता है, निर्जातीय संघर्ष हो सकते हैं। तो इसको ध्यान में रखते हुए उन्होंने कहा कि उसी समुदाय का आधिपत्य हो जाएगा, इसीलिए इस तरह का काम नहीं करना चाहिए। एक ही पार्टी के दोनों लोग हैं लेकिन दोनों का अपना अपना अलग-अलग तर्क है, तो यह संभावना यहां बनी हुई रहती है। राज्यों के बीच संसाधनों का बंटवारा कैसे हो, बड़ी वजह तो ये आती है कि देखिए दो भाइयों के बीच जब बंटवारे की बात आती है, कभी आपने किसी मूवी में देखा होगा, आपके परिवार में हुआ होगा, तो आपने देखा होगा कि बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन हो जाता है, बड़ी जटिल प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। और यहाँ पर तो राज्यों का बंटवारा करना है, संसाधनों का बंटवारा किया जाएगा। भारत पाकिस्तान के विभाजन की कहानी हम सबने पढ़ी है, कितना दर्द दोनों ही देशों के लोगों ने झेला है, इसे हम समझते हैं। राज्यों का जब बंटवारा होगा तो संसाधनों के बंटवारा को लेकर के ये समस्या फिर से उपस्थित हो जाएगी, जैसे कि जल को लेकर के, बिजली को लेकर के, सीमा विवाद को लेकर के, संपत्ति को लेकर के, राज्य पे जो कर्ज है, अब नया राज्य बना है तो कौन सा कर्ज, कितना कर्ज किस राज्य पे जाएगा, इन सब चीजों को लेकर के मुसीबत आने वाला है। उसके बाद अत्यधिक आर्थिक व्यय निश्चित तौर पर होगा, क्योंकि नया राज्य बनाएंगे तो उसकी नई राजधानी बनानी पड़ेगी, राजधानी बनाना पड़ेगा, जितने भी एमएलए होंगे, एमपी होंगे वहां के क्षेत्र उनको देना पड़ेगा, मंत्रिमंडल जो रहेगा उसके लिए विधानसभा नया बनाना पड़ेगा, प्रशासनिक काम के लिए भवन बनाने पड़ेंगे। तो पूरी तरह से आप कह सकते हैं कि एक जो आर्थिक व्यय का बोझ बढ़ेगा वह काफी अधिक हो जाएगा प्रशासनिक संरचना वगैरह के निर्माण के लिए। और छोटे राज्य के साथ एक समस्या देखी गई है, छोटे राज्य हमेशा वित्तीय सहायता के लिए रोते रहते हैं क्योंकि उनके पास फंड कमाने के लिए बहुत अधिक जरिया होता नहीं है। फिर वो क्या करते हैं, केंद्र सरकार की तरफ देखते रहते हैं कि जनाब आप हमें कुछ दे दीजिए। और केंद्र सरकार यदि उसका सरकार वहां पे है, मतलब देखिए अब एक ही पार्टी जो है, उदाहरण समझ लीजिए, सेंटर में भी एक ही पार्टी है, ठीक है, और स्टेट में भी एक ही पार्टी है। यहाँ पर ना किताबी बातें नहीं चलती है, ये जो है पूरी तरह से आप कह सकते हैं पॉलिटी की बात, व्यवहारिक बातें हैं। तो एक ही पार्टी की सरकार केंद्र में भी है और राज्य में है, तब तो दिक्कत नहीं आएगा, फिर तो फंड आसानी से मिल जाएगा। लेकिन मान लीजिए सेंटर में कोई और पार्टी है और स्टेट में कोई और पार्टी हो गई, दोनों विरोधी पार्टियां हैं, फिर ये छोटी पार्टी है, छोटा राज्य है, ये फंड लेने के लिए देखती रहेगी सेंटर से और सेंटर कहेगा हम नहीं दे रहे हैं, कोई ना कोई वजह बताते रहेगा। फिर इस छोटे से राज्य में जिसके पास अपनी आमदनी के उपाय नहीं है, यह पिछड़ता चला जाएगा। और यह स्थिति कई राज्यों के साथ हो भी रहा है। तो यह जो है कई तरह के व्यवहारिक समस्या उपस्थित आएगा। अब इसके अलावा हमारे लिए यह देखना लाजमी हो जाएगा कि भारत का वह कौन-कौन सा राज्य है, कौन-कौन सा क्षेत्र है जहां पर नए राज्य बनाने की मांग लगातार बढ़ती जा रही है और तीव्र होती जा रही है। देखिए, तकरीबन ऐसा मानना है, आ, पूरी पुख्ता जानकारी तो नहीं है, लेकिन ऐसा तकरीबन आंदोलन वगैरह जो होते रहते हैं, इसको देख करके जो राजनीतिक विश्लेषज्ञ हैं उनका मानना है कि भारत में तकरीबन 10 नए राज्य बनाने की बात की जाती रही है, 10 नए राज्य बनाने की मांग है, जिसमें से हम देख लेंगे, हम राज्यवार देखेंगे किस राज्य में कौन सा क्षेत्र जो है नए राज्य बनाने की मांग कर रहा है, हम इस पर चलेंगे। सबसे पहले हम पश्चिम बंगाल को देखते हैं। देखिए पश्चिम बंगाल के मैप को आप देखिए तो पश्चिम बंगाल का यहाँ पर जो आपको यह हिस्सा दिख जाएगा, उत्तरी हिस्सा, यह है गोरखालैंड का। अब पश्चिम बंगाल का यह जो गोरखालैंड पर जाता है, यहाँ पर जैसे शब्द से ही आप देखेंगे गोरखालैंड, गोरखाओं की भूमि, तो यह पूरा हिस्सा पहाड़ी हिस्सा पर जाता है, जबकि यह मैदानी हिस्सा पड़ता है, तो दोनों का तारतम्य नहीं बैठता है, ठीक है। जैसे कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड का था, वैसा ही कुछ सीन यहाँ होता है। इसलिए गोरखाओं का मांग है कि हमारे लिए एक नया जो है आप यह क्षेत्र दे दीजिए। उसके बाद असम की बात करते हैं और असम में जो बोडो जनजाति है, तो बोडो लोग मांग करते हैं कि हमें एक नया राज्य दीजिए, तो बोडो लैंड की यहाँ पर मांग की जाती रही है, ठीक है, यह वाला क्षेत्र जो यहाँ पड़ता है। उसके बाद कर्नाटक की बात करते हैं। कर्नाटक में कुर्ग क्षेत्र से निकल करके एक नया राज्य बनाने की मांग की जाती रही है। भारत का मैप देखिए, यहाँ पर यह कर्नाटक है और कर्नाटक को यहाँ जूम करके देखते हैं और कर्नाटक का यह हिस्सा जो है, यह छोटा सा हिस्सा दिख रहा है नन्हा सा, तो यह हिस्सा जो है यहाँ पर यह कुर्ग वाला हिस्सा है, तो इसके लिए भी नए राज्य बनाने की मांग की जाती रही है। उसके बाद बिहार, बिहार का क्षेत्र जो उत्तरी बिहार का क्षेत्र पड़ जाता है वह मिथिला का क्षेत्र है, मिथिलांचल। तो वहां का एक बड़ा आ, कह सकते हैं क्षेत्र, लगभग 22-25 डिस्ट्रिक्ट को मिला करके एक नए राज्य बनाने की मांग की जाती रही है बिहार से, जिसका नाम मिथिलांचल रखा जाना तय माना गया है। उसके बाद गुजरात को अगर हम बात करें तो गुजरात से भी एक क्षेत्र बनाने की मांग की जाती रही है, जिसे सौराष्ट्र के रूप में नए राज्य की परिकल्पना की जाती है।
महाराष्ट्र के संदर्भ में बात करें तो महाराष्ट्र से निकल करके एक नए राज्य बनाने की मांग की जाती है, जिसका नाम जो है वह विदर्भ रखने की बात की जा रही है। और उत्तर प्रदेश की चर्चा हमने की ही, उत्तर प्रदेश के चार अलग भागों में उसे विभाजित करके चार नए राज्य बनाने की मांग की जाती रही है, जिसमें एक जो है वह आपका पश्चिमी उत्तर वाला हिस्सा हो जाएगा, दूसरा जो है अवध वाला हिस्सा होगा, तीसरा जो है आपका बुंदेलखंड हो जाएगा और चौथा जो हो जाएगा वह पूर्वांचल का हिस्सा हो जाएगा। तो चार अलग अलग हिस्सों में इसे बांटने की बातें की जाती रही है। तो यह मोटा मोटी पूरे लेक्चर में हमने इन सब चीजों को देख लिया। अब इस टॉपिक पर एक संभावित प्रश्न है और प्रश्न जो है प्रीलिम्स के स्तर का है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और आप जानते हैं मैं इसका जवाब नहीं दिया करता हूं, कारण कि मैं जानता हूं कि आप लोग इसका सही जवाब दे लेते हैं। यह प्रश्न जो है इसका जवाब इसी लेक्चर में छुपा हुआ है, तो आप लेक्चर को अच्छे से देखेंगे तो जवाब आसानी से दे पाएंगे। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के अंतर्गत संसद को कौन-कौन से अधिकार प्राप्त हैं? यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है, उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है? ठीक है, सबसे पहले कमांड देखते हैं। पहला स्टेटमेंट, नया राज्य बनाने का अधिकार, दूसरा किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ाने या घटाने का अधिकार, तीसरा किसी राज्य के नाम में परिवर्तन का अधिकार। इसके तीन स्टेटमेंट के आधार पर सही कौन सा है आपको तय करना है। चार विकल्प दिए गए हैं, चार विकल्प में से जो भी आपको सही लगे वह विकल्प का चयन करके आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। यदि आपको किसी दूसरे टॉपिक पे भी आपको लगता हो कि ये टॉपिक कॉम्प्लेक्स है, इस पर बात की जानी चाहिए, इसे आसान अंदाज में आपको समझना हो, तो आप बेहिचक बिना लजाए शरमाए हुए कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर लिखिए। इसके अलावा आप उत्तर प्रदेश से हैं या ये जो दस अलग-अलग राज्य बनाने की बात की जाती रही है, इनमें से किसी भी क्षेत्र से हैं या भारत के नागरिक हैं और आप इस पर अपना कुछ विचार रखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में ही इतनी बातें रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी दूसरे मुद्दे के साथ आपसे पुनः मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। Thank you.